देश भर में कोरूना की क्यास्तिती है, वेक्सिनेशन की क्यास्तिती है, जैजा लिया हमारे समबादातों ने में जुड़ना शुरू हुए है, दिली में यू तो ऑक्सिजन की कमी है, लेकिन उस कमी को पुरा करने के लिए अलग-अलग अस्पतालों में ये ऑक्सिजन प्लांट लगाये जा रहा है, वेक्सिंग को लेकर जहां आमदबाद म्यूसिपल कॉर्पोरेशन ने 18 से 44 साल के लो करोना हमारे देश में खेहर डा रहा है, लेकिन एलाज के लिए लोग तड़ रहे हैं, नास्पताल बिल रहा है, नास्पतालों में बेड़, ना दवा, ना इलाज, ना ओक्सिजन और वेक्सीन։ कैसे कुरोना से हम बचेंगे कैसे कुरोना को हम हराएंगे वैक्सीन लगाने को लेकर हमारे आज तक के तबाम सब वाददाताओं की देश भर से रिपोर्ट देखिए पॉंबई का पहला ड्राइब थू वैक्सीनेशन सेंटर ये उन लोगों के लिए है जो सीनियर सिटिजन्स हैं और वो जो की गाडियों से ज्यादा उतर के जिनको दिक्कत है चलने फिरने में उन लोगों के लिए डिफरेंटली एबिल जो लोग है उनके लिए है गाडियों म चार्ज बस देना पड़ेगा और वैक्सीनेशन जब आप लिका लगा के वहाँ थोड़ी देर अब्जरवेशन के लिए रहेंगे उसके बाद आपको वापस घर जा सकते हैं कहीं उतरने की जोरात नहीं है ये है एक सोविधा जो बीमसी ने शुरू की है यहाँ पर दिन भर में तक्रीबन 7-8 घंटे जो तक्रीबन 2000 डोस लगते हैं वैक्सीन के वो उन्हें लग जाएं और वो यहाँ पर वैक्सीन से सुरक्षित होके निकल पड़ें कैमरमें राकिश सालर के साथ विद्या मुंबाई आज तक मुंबाई में सेकेंड वेव के बाद कोविट के केसेस तो कम हो रहे हैं लेकिन लोग ज्यादा से ज्यादा वैक्सीनेशन सेंटर पर आ रहा हैं वैक्सीन लेने के लिए लेकिन लिमिटेट स्टॉक होने की वज़े से आप देख पाएंगे कि ऐसी लंबी लाइन जो है यह दिखाई देती है इस वक्त हम दादर में हैं एक पार्किंग लॉट में ये वेक्सिन सेंटर शुरू किया गया है जहां पर ये भी फैसिलिटी है कि जो विल्चेर के लोग है वो लोग कार में आ सकते हैं ड्राइब थू कार में बैटे-बैटे ही वेक्सिन हो जाएगा तो ये सुभा की जो गर्दी है ये दो से तीन घंटे में आप कह सकते हैं कि वेक्सिनेशन सेंटर पे जो डोजेज हैं वो दिन के जो डोज है वो एक्जॉस हो जाते हैं एक तरफ बीमसी के उपर ये चैलेंज है कि 18 तो 45 ये जो एज ग्रूप में जो लोग है उनको वेक्सिन दे दूसरा ये कि जो सेकेंड डोस पेंडिंग है उनको सेकेंड डोस दे तो इन सारी दिक्कतों में जो वेक्सिन का स्टॉक है वो कही न कहीं कम पड़ रहा है कैमापरसन बंगेश आमरे के साथ मुस्तफाशेक मुंबई आज तक हैं तो पहले दिन कुल 104 वेक्सिन सेंटर बनाए गया है पूरे राज्य में जिसमें 10,400 लोगों को कोविड वेक्सिन आज लगनी है लेकिन जो संख्या है लोगों की वेक्सिन लगवाने जो पहुंच रहे हैं वेक्सिन सेंटर पे वो जो स्लॉट है उससे कहीं ज्यादा है और इसलिए कई लोगों को यहां से निराश हो करके वापस जाना पड़ रहा है ऐसे ही एक परिवार है हमारे साथ अमित श्रिवास्ता हो जो सुबह से यहां लाइन में लगे थे इनका कहना है कि इनने नंबर भी मिल चुका था वेक्सिन के लिए रजिस्टेशन इनका पहल से हैं आप वैसी लगवान ने अंदर आपसे क्या बात हुई जब आप यहां पर रिजिस्टेशन काउंटर करें सर में सुबह साड़े छे बज़े से आ गया हूं और मुझे टोकन नंबर भी दिया गया मुरे रिजिस्टेशन नंबर देखके पहला नंबर टोकन दिया गया कि जब मैं काउंटर पहुंचा साथा दस वज़े से उन सो नामों की लिश्टे उसमें आपका नाम नहीं और जितने भी लगें जितने के पास भी रिजिस्टेशन का नाम नहीं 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 से पूरे बोपाल में सिर्फ एकी सेंटर यही नवीर और यहां सिर्फ सो लोगों को लग रहा है कैसे आप बाकी लोगों को रेजिस्टेशन दे रहे हैं कितने लोग आपके साथ फैमिली में आये थे जिनको यह इंजेक्शन लगना था और कपसे आप लोग लाइन में लगे हु झाल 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 जो झालते हैं